नमस्कार साथियों डॉक्टर रुमंख हना उंपथी क्लीनिक के आपके इस प्रोग्राम में स्वागत है साथियों आज हम बात करेंगे दुख की शायद आपको लगता होगा कि हर वेक्ति आजकल दुखी ये कोई खुश नहीं है यहाँ पूरी तरह सत्य नहीं है लेकिन यहाँ एक तत्य भी है हर वेक्ति आप जिसको देख रहे हैं वो दुखी ही नजरा रहा है प्रेसानी नजरा रहा है और यह से अब तक कहा जाता था कि वह दूसरों की परेसानी के कारण परेसान है लेकिन अभी अकिकत नहीं है कि यह समझता हूं आदमी परेसानी में ही परेसान है कोई ना कोई पीस है उसके सामने जिसा है जो उसको रात में सोने नहीं जे रहा और दुख में है सैडनेस में घ्रीफ में है हम इस वीडियो में परेस आपको दुख से निकालने का या आपके लव्ड मर्स जोए आपके जो चरीव से निकालने का प्रयास होमियोपरिठिक धवां के माध्यम थे होमियोपरिठी में टायकर दवाय आती है जो आपको सैटनेस या गृgh की कंडीशन से निकाल देगी, साथियों पहले जान लेते हैं, आखिर ये दुख होता क्या है, दुखी हम सब लोग है, लेकिन दुख होता क्या है, फिट भी हमको नहीं पता रहता है, दुख साथियों एक emotion का over reaction होता है, एक feeling होती है, जब आप किसी अपने को खो देते हैं, आपनी जो चीज आप कुप्रिये होती है, उसको खो देते हैं, या कुछ ऐसा होता है, जो चाहते हैं, आपको नहीं मिलता है, वो एक नौकरी भी हो सकता है, वो आपके जो है हो, परिवारी kurmotional रिष्टे भी हो कि वह सकते हैं तो जो दुकान पे है तो जो दुकान में आप यह तो आप दुकही हो गए तो वह वक्त के साथ चला जाता है 2, 4 दिन आप सोचते हो चला जाता है सा बड़ी-बड़ी इची थी नहीं को बाते हैं लेकिन जब आप कि इसी अपने को खोते हैं किसी बहुत ग्रीफ है ग्रीफ वहां इस्तिती है कि जब आप कर जो चीज आपके पास से चली गई है वो आपको वापस नहीं मिल पाती है और फिर आप उसको सोच के दुखी हो जाते हैं तो वहां जो दुख होता है वहां ग्रीफ होता है जब यहां ग्रीफ साथ हो काफी वक्त तर बना रहता है आपके मन में उस तो जो है फिर यह complicated grief हो जाता है और जब complicated grief हो जाता है वो एक medical condition होती है जिसके लिए होगे उपयती में दबाएं हैं आपके दुख को यह दबाएं कम करेंगी दुख से आपको निकालेंगे और आपको सामाने जीवन बिताने में मदल करेंगी बात कर लेते हैं साथ ही इसके symptoms की symptoms साथ ही दुख में जब आप दुखी होते हैं तो या तो आप रहते हैं या बेचायन होते हैं या तो cry करते हैं या आप anxious होते हैं या फिर आप थोड़े चॉइस जो है वहाँ होम्योपैथी हो सकती और आप होम्योपैथी की दवाई लेकर चीज को सीच कर सकते हैं कारण साथ ही हूं दुख क्या कारण हो जो साइटिफिक कारण है वह आज तक इस नहीं हुआ है नॉर्मली या निरो ट्रांस्मिटर्स पर जो ब्रें में निरो के सब्सक्राइब करता है लेकिन इसका एक्जैक्ट कॉस आज तक अनोन है क्या वह आज तक एक साइक्याट्री में शामिल हो गया है कि वह सोच है तो उसका कोई कारण आज तक ऐसा नहीं निकल कर आ पाया है लेकिन अगर आप दुखी है तो आपको दुख को दूर करने की हमारे पास हमियोपी दवाय जनकारी में हैं हम आपको बताएंगे आपका शैडिनेस तो क्या घ्रीफ को खांप करने की दस कारगर होमियोपेटिक दवाएं एक बादोतार दुसातियों या दवाएं आपकी जानकारी के लिए हैं कोई भी दवा बिना कुसल्टी की सक्षे पीछे पूछे ना लीजेगा क्योंकि पता नी मेंटल स्टेट आपी क्या हो और आप उसको क्या समझ रहे हूं तो अगर आ साथएं नम्बर एक दवां व्युपेटि में जो आपका दुख दूर करने की दुख हरने कि है वह लुक्त हरका है हुआ में बहुत अच्छी दवां है उस्कsstप कि हो कि डिरिए कि जब यसी अपने को खो देते हैं या आप जिससे त दिल लागा वेटते हैं जिसको आप च बिलपाता है दुखा दे देता हो आप इस पॉइंट हो जाते हैं और दुखी हो जाते हैं अगर या इस्तिती साथी हो है तो आपके लिए बहुत अच्छी दवाई इनिश्या है आप इनिश्या 30 पावर में दो दो फून दिन में तीन बाल ले सकते हैं उस कंडिशन में जब आप ने किसी अपने को खो दिया हो जैओ आप कोई अपना इस दुनिया में न रहा हो आप ने किसी से दिल लराया हो और वो आपको दुखा देकर चला गिया हो उति किसी करण वश्य वह आपको साथ ना पाया हो और आप अपने में खोय रहते हों , अपने विचारूं में खोय रहते हों , अपने थौक्त दबा है आप नीशाय साथी पावर में दो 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 दिन में तीन बाल लेकर एक बार अपने को ठीक करने का प्रयास कर सकते हैं फिर साथी हो एक इस्चिती आती है कि जब आपको सुनते हैं तो आप बहुत दुखी हो जाते हैं मतलब बहुत लोग देखा हो गया के गाना कही सुननाएं कांसर्ट में सुनाओ रोने लगते हैं कि उनका दुख होता है घ्रीफ होता है यहाइं शतिती हो कि आप यह निजिध दुख महसूस होता हो तो म्यूजिक की अवाजों से और आप में एक सुसाइजर टेंडेंसी हो तो हुम्योपेथी में उस सिम्टम को ठीक करने की बहुत अच्छी दवाग रिफाइटिस है रिफाइटिस थर्टी पाव में दो दो दिन बार दिन में तीन बार हर वो व्यक्ति ले सकता है खास तौर से महिला है महिलाओ पर ग्रफाइटिस बहुत चर्सूट करती है अगर वाँ फियर फैट एंड फ्ल बैबी तो होता ही उसमें कभव की शिकायत होती है तो आप अपने में समझें तो आप गर्फाइटिस का दबा लेकि अपने दुख ग्रीफ और सैडनेस पूठी कर सकते हैं एक इस्टिति आती है साति हो जब आप दुखी होते हैं ग्रीफ में होते हैं तो आप बहुत देर सब्सक्राइब काफी वक्त से चलना हो और आपको अकेले में रोना आता हो और किसी की तसल्ली आपको और रोलाती हो तो उसे स्थिति को ठीक करने की हुमियोपैथी में बहुत कारगरदवा नेटर्म अगर यहां इस चितिया है तो नेटर्म यूर आपकी ट्रॉट आपकी ट्रॉट्स पर भी ले सकते हैं हफ्ते मिले सकते हैं जब आप का मन दुखी हो ग्रीफ में हो सैटनेस में हो आप अकेले में बहुत देर देर तक रोते हों किसी का आपको सांटोना देना अच्छा ना इस हो सकती है आप इसका दीन ह्ट लेकर अपने को इस कि परिशानी की मांजिक परिशानी के सथिर से बाहर तर्साक्ते हैं एक इस सती ने और किसी ने कित लिए मानिये, मोधी जी को कि हर वेक्ति उनको कुछ न कुछ कह रहा ह। 218 परसंट लोग वेक्षा दिमालने कि वह क्या कर रहीं तो इस फे giary अफ्यानियक जनना Back तो इस मासिक्ता में आपको लाने के लिए हुम्योपेथी में दवा है कोई जरा सा कुछ कह दें साथ नराज हो गए लड़ने लगे बुश्टा करने लगे अगर आपने यहां सिंटम्स हैं तो आप इन सिंटम्स से निकालने की बहुत कादर दवा है आप को कुलस दोसो दो दो बूंद निन में तीन बाल ले सकते हैं यदि आपको जरा सा कोई कुछ कहा दिया को जरा सा इंसर्ट कर दे तो आप 15 दिन दुखी है बीर दिन दुखी है तो उसे सिती को ठीक करने की बहुत अच्छी दवा को कुलस है आप को कुलस दोसो पावर में दो दो गून जिन में तीन बाल ले ले आपका दूसरों की बात का तहेगा आपके असर नहीं पड़ेगा कुकुलस चक्कर की भी बहुत अच्छी दवा है किसी को चक्कर हाथ वो कुकुलस ले सकते हैं या फिर किसी को जो गाड़ी में बैठते हैं और उनको वामिटिंग उल्टी आती हो तो भी कुकुलस उसकी बहुत अच्छी दवा है एक इस्थिती साथियों को जो दुख सेस करना उसके सामने आ सकती है कि उसे फिर आप लीने की कोई ख्वाइस नहीं बैठी और उसे अपनी दुख से निकलने का एक लितल्प लगता है वहार सुसाइट यानि आत्मत्या तो अगर आप इस इस्थिती तक अपने मांसिक रूप से परिशान हो गए हैं तो उसको भी ठीक करने की हुमियोपैती में बहुत कारगर दबा है और दबा के नाम है औरम मिटालिकम आप औरम में 30-2 दो दो दिन में 3 भार ले सकते हैं अगर आपको सुसाइट करने की इच्छा होती है आपको कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा कहते हैं आप मत्या के लावा कोई रास्ता नहीं वचा मैं सारे जटन कर चुका हम तो अगर यहाँ फीलिंग आप में है तो आपको ठीक करने की हुम्योपैती में बहुत कारकरदवा औरम मिटालिकम है आप औरम मिटालिकम 30 ले और अपनी इस मांसिक सिस्टिजी से निकले क्योंकि साथ को जीवन अन्मोर है सुचिए आपके माबात में आपको किस कश्ट से पलाया बढ़ाया होगा आपकी पढ़ाई कराई होगी आज फीसे बहुत जादा है लेकिन आज सिर्द सार पहले भी फीसे कम नहीं थी उस समय आपदनी भी कम थी तो उसके रिलेशन में अ 50 रुपीज उसकी फीस ती आज मेरे बच्चे भी उसी स्कूल में पढ़ रहे हैं उनकी फीस है सतीन साड़े तीन हजार उपए जो कि अभी भी बहुत कम है और स्कूल सको देखते हुए तो आपके माबात मेरे मातर पिता मेरी फीस देते होंगे उस समय उनकी तंखा भी हमा आपसी खराब इस्थिती के कारण सब खतम करने की सोच रहे हो जबता आपके पीछे परिवार हो बच्चे हो तो आपके पांच लोग डिपेंड हैं आपके माबाप इनमें से जो भी आपके साथ हो माबाप पत्नी बाइफ यानिकी और मा लीजे दो से तीन बच्चे हैं यह मिनिमम लोग है जो डिपेंड होंगे आपके और भी जनी कितने लोग आपको डिपेंड होंगे तो आप महत्या करना आपको दुख को खतम करने का विकल्प नहीं है बलकि आप महत्या करना अपने अजीज लोगों को दुख देने का विकल्प है तो मैं आप से कहूंगा कि अगर आपको सुसाइट की टिंडेंसी होती है तो आप और मेटालिकम दवा ले और अपने वो ठीक करके अपनी परिशानियों से लणे अपने दुख से लणे उप जीवर में आजे बढ़े अपने माबाप को जाए वो इस धरती पर ईव को छहाए वो उपर हो आपको उनको खुसी लेना प्राइमरी मैत हो है तो कि कोई किसी का नहीं होता आपके सिlar माबाब आपोथ होते हैं जो आपके साथ होते हैं पाइस सब के वल दिखावा अफ्छलाबा है उसके बाद अगर कोई है तो आपके बच्चे और बीवी है और इसके अलावा फुल स्टॉक रख जाता है तो मैं बाद को थोड़ा दंबा कीतिया लिएकि मैं आप से बात करना चाहता था और में टैलिकम बहुत अच्छी दवा है यहां दवा लेकर आप अपनी सुसाइबल टिनेंसी जो आपके दिमाग में अपने दुख को लेकर आ रही है उसको खत्म करके जीवन के नए पड़ाओं में प्रवेश कर सकते हैं एक स्थिती साथ हो किसी में आ सकती है कि उसको यह ऐसास हो कि अब आप दुनिया के लिए किसी काम का नहीं बचा और दुखी रहता है मतलब उसका दुनिया में कोई जो है वहाँ अब इस्थान नहीं बचा वहाँ दुखी रहता है और सुसाइट करने की कोशिश करता है यहां कि स्थिती होती जो बहुत लोगों में होती है और इस स्थिती को नितानने के लिए में पैठी में दवा भी है और दवा के नाम है अरुटी पावर में दो दो फून दिन में टीर बार हर वो वेर्थी ले सकता है जिसको अब दुनिया में किसी काम करें दुनिया उसके लिए किसी काम की नहीं और मौत पो गले लगा लेना चाहिए तो ऑरुटानेजी है आपकी लिए आभिए आपको इस मात्सिक परिशानी से निकालेगी और आपके जीवन को बहतर बनाएगी एक सिति आती है साथियों कि बहुत दुखी है और अब कुछ भी अच्छा नहीं लगता और बहुत कमजोरी आगए तो गर्याय सिति आपको इंडिफरेंस हो कुछ भी अच्छा ना लगता हो किसी से बात करना पसंद नहों और आपको weakness कमजोरी बहुत आगी हो, आपके आखों के नीचे काले घेरे हो गए हो, उस इस्तिती को ठीक करने की हुमियोपेटी में और आपके दुख को खतम करने की बहुत अथी दवा है acid phosphoricum, आप acid phosphoricum दो दो गोल दिन में तीन बार ले सकते हैं, यहाँ दवा आपकी कमज आपके बनाईगी, फिर साथी में इस्तिती आ सकती है किसी के साथ, कि आप बहुत दुखी हो जाते हैं, यहाँ सोच कि बहुत बुरा कुछ होने वाला है, आपका मन इस आसंका से दुखी हो जाता है, और आप रोज ऐसे आसंकित रहती है, तो अगर यहाँ इस्तिती हो, कि आपके मन में आसंका आती हो, कि साव आगे कुछ बुरा होने वाला है, अगर यहाँ फीलिंग यहाँ आप में विचार आ रहा है, तो उसको ठीक करने के योगमोपरती में बहुत काड़गर दवा, प्लंवा मिटालिकम है, प्लंवा मिटालिकम थाटी रोज बूद दिन में इसको जिन्हों ने कभी या पुरूस हो, कि जिन्होंने कभी अनेतिक संबन्द किसी के साथ बनाए है, सेक्सुल संबन किसी के साथ बनाए है, और अब वहाँ उसके परशान है, उसे लगता है, उसने बहुत बड़ी गल्पी कर दी, उससे ऐसे नहीं करना चाहिए ता हो, आ बहुत अच्छी दवा है प्लंबम मिटाइलिकम इस दवा को लेकर आप अपने मन को अपने कावू कर्ट्रोल में करके अपनी समस्याओं से उबर सकते हैं एक स्थिति साती वाज की वाप इड़ी में आती है आम तोफ पर देखते हैं कि अपने फ्यूचर को लेकर बड़े दुखी रहते हैं उन्हें लगता है फ्यूचर में कुछ नहीं होना है और बहुत दुखी रहते हैं तो अगर जो अपनी नई पीड़ी है संसार में आम लोग एकोनाइट थर्टी पावत में दो-दोबून दिन में तीन बार ले ले आप देखेंगे कि आपका जो यहां घबडाहट और दुख और डर है यहां खतम हो गया अपने फ्यूचर को लेकर आसंकित होने काम और आप अपने को कॉन्फिडेंट बना के अपने करियर के लिए म कारोबार का फेलिया मंदी का दोर है इस समय लोगों की नौकिया जा रही है बड़े-बड़े बिजनेस फेल हो रहे है क्योंकि वो जो बदलाव हुआ है हिंदुस्तार में नोड़ बंदी के बाद अब उसमें जो एडाट कर पाया ठीक है जो नहीं एडाट कर पाया वो पि उनके कारोबार बंदूए और कारोबार बंदूए तो जारे सी बात आपको दूख होगा विपि रोजी रोटी का सवाल है उससे सीच को ठीक हो पर निकालने की बहुत बढ़ी हां अबराग्रेशिया और काली प्रोमेटम आप यहां दो दबाएं यानि एमराग्रेशिया थ दुखी और सैडनेस और ग्रीफ महसूस कर रहे हूं यहां दबाब के रेस्क्यू के लिए आएंगी और आपको पुन्हा इस समाज में अपने काड़ोबार में पुन्हा लडाई करके स्थापिश करने के लिए दिमागी तोर पे प्रेजित करेंगी एक सब्घ्साय की साथी एक सथी वहीं और में रहते हैं तो बहुत रुखी रहते हैं बाहर एक बड़े उस्कोиком स्थे के बादे निकरे मेरे इसे में बार व्यर्ल जा फुर्टे लासक्ति तो नहें जैना में है को बड़ा उजास लगता है और जब बाहर निकलता है सुसाइटी में जाता है लोगों के बीच आता है तो बड़ा फुस हो जाता है सारा दुख खतम, सारा गरीब खतम, सारी साइडनेस खतम, तो आप का ड्रक अपड़ चोईस प्लैटिनम मेटालिकम है आप प्लैटिनम मेट 30 पावर में दो दो भून दिन में तीन बार लेकर इस समझा से निकाल के खुशी प्राप कर सकते हैं यह साथियों कुछ दवाय की हुंएं पैथी में या कहूं कारगर दवाय थी आके दुख, ग्रीफ या साइडनेस को खतम करने की दबाए साथे में प्रयास है आपके दूख को खतम करने की आपकी लड़ाई आपको लड़नी है और आपको यह समझना पड़ेगा कि दुखी रहने से कुछ नहीं होना आप दुखी रहके बैठे रहोगे तो क्या जो चीज जहां से जहां उतार के उठार के रखनी है आप रख पाऊगे आपको बच्चों का पालब पोसंद करना आप कर लोगे आपके कमरें पलब पर लेट के दुखी रहोगे या फिर पुरुष भाई हमारे काम पर नहीं जाने साथ भर में बैठें दुखी होके तो क्या रोजी रोटी आ जाएगी तो आपको इस समझना पड़ेगा कि दुख सबके जीवन का हिस्सा है इस सैटनेस को कॉम्प्लिकेटड सैटनेस ना होने दे क्योंकि वहाइट मेडिकल कर्डिशन होती है अपने को खुश रखे और सबसे अच्छा तरीका है कि लोगों से बातचीत करते रहें आप जब लोगों से बातचीत करेंगे तो आप कुखी नहीं होंगे आप उनकी बात सुनेंगे कुछ अपनी कहेंगे दिल हलका होगा कुछ उनकी परिसानी सुनके भी आप अपने को तसली कर लेंगे तो आपस में बातचीत धायरा रखें राफता कायम रखें अगर आप यहां कर पाएंगे तो आप निश्चित रूप से दुख से बचे रहेंगे और जो थोड़ा बहुत दुख होगा वागत तुम हो जाएगा यह साथ ही जो आपको दवाएं बताएं हैं आपसे निवेजन करूंगा किसी सकते ही पूछ के लीचेगा यह अपने आप इस्परिमेंट ना की लिएगा अगर आपके मन में कोई परी हो तो आप हमारे वाट्साइब कंबर जो नीचे नोटिफिकेशन पैनल में दिया उस प आपको यह प्रयास पसंद लगा हो आपको लगेगा इन दवाओं से समाज का दूख कम हो सकता है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा अपने चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल नुटिफिकेशन बटन को क्लिक करके आइकन को क्लिक करके सबसे पहले सबसे नेया वीडियो प्राथ करते रहिएगा आपका साथ हमें ती देर हमारे साथ रहने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद अबसे साथ हमें ती ती नुटिजखिकेशन के लिए वीड़ाणाय और आपक खलाव ऑन्यवाद हुआ कर दो है अ करदा है